Hello friends, welcome to Tech Talk with Lalitesh YouTube channel and you are with Lalitesh. So आज का जो हमारा बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो ये है कि हर PLC में कुछ फ्लैग और कुछ CLOCK PULSES होती है जो PLC के अकॉर्डिंग परफॉर्म होती है। तो Mitsubishi की PLC में भी कुछ CLOCK PULSES होती हैं जो हम यूज करते हैं। तो कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे, सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक मैनुअल ओपन किया है और CLOCK PULSES को बोलते हैं बेसिकली स्पेशल मेमोरी बिट बोलते हैं। तो एम एट थाउजेंड जो बिट होती है Mitsubishi F X two N C में जो मैंने PLC ले रखी है वो एज ए रन बिट होती है, यानी फर्स्ट साइकिल में ही क्या हो जाती है, ऑपरेट हो जाती है। तो अगर मैं यहाँ पर Mitsubishi का सॉफ्टवेयर ओपन करता हूँ एंड यहाँ पर एम एट थाउजेंड लेता हूँ और अगर उससे मैं कोई आउटपुट कनेक्ट करता हूँ, यहाँ से कोई आउटपुट अगर मैं कनेक्ट करता हूँ तो पता है क्या होगा, देखिए होगा क्या कि जैसे ही मैं इसको रन कराऊंगा तो इमीडिएटली पहले साइकिल में ही जैसे ही सीपीयू हमारा रनिंग मोड में आएगा वैसे ही हमारी ये बिट ऑन हो जाती है और ये बिट कभी ऑफ नहीं होगी। आप ये कह सकते हैं कि ये बिट हमेशा ऑन होने वाली बिट होती है। ये बाय डिफॉल्ट ऑन, जैसे ही सीपीयू रन मोड में आएगा तो ये बिट हमारी ऑन हो जाएगी। तो इसको हम बोलते हैं एम एट थाउजेंड जो बिट होती है एफ एक्स टू एन सी में, ये बेसिकली ऑलवेज ऑन बिट है। मैं अगर राइट क्लिक करके कमेंट डाल दूं यहाँ पर क्लिक करके तो कोई दिक्कत नहीं है, और मैं यहाँ पर लिख भी सकता हूँ कि ये ऑलवेज हमारे ऑन बिट है एम एट थाउजेंड। तो उससे क्या होगा, व्यू में जाके आप यहाँ से कमेंट क्लिक करेंगे तो कमेंट आ जाएगा। तो कभी अगर आपको कुछ ऑपरेशन ऐसा कराना पड़े कि एक आउटपुट जो है हमेशा ऑन रहे जैसे PLC रन मोड में आ जाए, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, एम एट थाउजेंड बिट हम क्या करेंगे, यूज करेंगे, जिसको क्लॉक बिट बोलते हैं। जैसे ही रन मोड में आ गया आउटपुट ऑन हो गया। तो ये होती है ऑलवेज ऑन बिट। इसी तरीके से मैं मैनुअल में जा रहा हूँ, और भी बिट होती है, ये हम देखते हैं। कुछ CLOCK PULSES होती है, जैसे अगर मैं बात करूं आपसे कि एक सेकंड की कोई क्लॉक पल्स चाहिए, यानी मैं चाहता हूं कि एक आउटपुट एक एक सेकंड पे ऑन ऑफ ऑन ऑफ होता रहे, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, special memory bit already available है एम एट थाउजेंड थर्टीन नंबर के बिट। तो अगर मैं यहाँ से ऑफलाइन जाता हूँ, ऑफलाइन जाने के बाद एक अगर इनपुट लेता हूँ और लिखता हूँ एम एट थाउजेंड थर्टीन, तो क्या होगा, यहाँ पर आप लिख देंगे वन सेकेंड पल्स, यानी एवरी सेकेंड पे पल्स हमारी आती जाती रहेगी। इसको बोलते हैं वन सेकेंड की पल्स। और इससे अगर मैं एक आउटपुट लगा दूंगा यानी वाई वन, तो क्या होगा हमारा, कि एक एक सेकंड पे हमारा आउटपुट क्या होगा, ऑन होता रहेगा। तो अगर मुझे एक सेकंड का कोई पल्स चाहिए या कहीं पे काउंटिंग कराना है, कहीं रिक्वायरमेंट है, तो हम लोग स्पेशल मेमोरी बिट क्या करेंगे, यूज करते हैं। तो देखिए आप, ऊपर वाली बिट तो पहले वाली ऑलवेज ऑन है, अब 8030 नंबर की बिट एक एक सेकंड पे ब्लिंक कर रही है। ये बाय डिफॉल्ट एक एक सेकंड पे ब्लिंक करेगी और इससे जो भी आउटपुट कनेक्टेड होगा एक एक सेकंड पे हमारा ऑन होता रहेगा। तो ये एक सेकंड की पल्स है। मैं ऑफलाइन जा रहा हूँ, अगर मैं और भी बिट लेता हूँ कि नहीं एक मिनट की क्लॉक चाहिए, यानी एक मिनट के बाद ऑन ऑफ ऑन ऑफ होना है, तो क्या करेंगे, यहाँ से बहुत सिंपल है, एम एट थाउजेंड फोर्टी नंबर की बिट ले लेंगे, यहाँ लिखेंगे वन मिनट पल्स। इसका मतलब है एक मिनट के बाद हमारी ये क्या होगी, पल्स आएगी। अगर आप इससे कोई आउटपुट कनेक्ट करते हैं यानी वाई टू, तो एक मिनट की पल्स मेरी यहाँ पर ये क्रिएट होके आएगी। इसी तरीके से अगर आप चाहते हैं कि 100 मिली सेकेंड की पल्स चाहिए, 10 मिली सेकेंड की चाहिए, तो बहुत सिंपल है, 100 मिली सेकेंड के लिए 8012 ले लीजिए। तो यहाँ पर गया मैं और यहाँ से एक इनपुट ले लिया, यानी एम एट थाउजेंड ट्वेल्व। एट थाउजेंड ट्वेल्व जो है हमारा ये क्या है, 10 मिली सेकेंड की क्लॉक है, सॉरी 100 मिली सेकेंड यहाँ लिख देंगे, सेकेंड पल्स। इससे जो भी आउटपुट आप कनेक्ट करेंगे वाई थ्री, वो हमारा क्या रहेगा, 100 मिली सेकेंड का रहेगा। इसी तरीके से अगर एम एट थाउजेंड इलेवन लेंगे तो 10 मिली सेकेंड की क्लॉक है, यानी एम एट थाउजेंड इलेवन, तो ये क्या होगी हमारी 10 मिली सेकेंड की पल्स हो जाएगी और उससे जो आउटपुट आप यहाँ से कनेक्ट करेंगे वो कनेक्ट हो जाएगा, यानी वाई फोर। तो इस तरीके से हमारी ये कुछ CLOCK PULSES है जो ऑलरेडी अवेलेबल होती हैं, बस इनका एड्रेस फिक्स्ड होता है, मैनुअल से हमें पता चल जाता है और इसका यूज करके हम अपने आउटपुट को सीपीयू के अकॉर्डिंग परफॉर्म कराते हैं एंड एग्जीक्यूट कराते हैं। तो देखिए जैसे ही रन कराया तो ये ऑलवेज ऑन बिट है, इसी तरह का ऑलवेज ऑफ बिट भी होती है, एक सेकंड की पल्स होती है। एम आठ हज़ार चौदह नंबर की जो बिट है ये हमारी एक मिनट के बाद ऑन होगी, ये 100 मिली सेकेंड की ऑन हो रही है और लास्ट वाली जो है 10 मिली सेकेंड की पल्स है। तो इस तरीके से ये प्री डिफाइंड बिट है, स्पेशल मेमोरी या एक्सिलरी बिट है जो हम PLC प्रोग्राम में क्या करते हैं, इम्प्लीमेंट करते हैं। ये देखिए एक मिनट के लिए ये ऑन होगी, एक मिनट के लिए ऑफ होगी। अभी देखो एक मिनट के बाद ये ऑन हुई है, एक मिनट के बाद ऑफ हो जाएगी, फिर ऑन हो जाएगी। तो इस तरीके से ये स्पेशल बिट्स होती हैं जो हम लोग क्या करते हैं PLC प्रोग्राम में यूज करते हैं। हमें मैनुअल से सारी बिट के बारे में प्रॉपर क्लियरेंस हो जाता है।
सो होप आपको ये बिट क्लियर हो गई होंगी। काफ़ी बिट होती है जो हम मैनुअल से देख के इम्प्लीमेंट कराते हैं एंड एग्जीक्यूट कराते हैं। सो होप आपको ये चीज़ कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। आप इम्प्लीमेंट करें, इसको एग्जीक्यूट करें, प्रैक्टिस करें एंड एंजॉय करें। एंड अगर आपका कोई क्वेश्चन है कमेंट में बॉक्स में दे सकते हैं, मेल भी कर सकते हैं। सो प्रीवियस वीडियोज भी आप देखकर प्रैक्टिस करिए एंड होप आपको द चैनल पसंद आ रहा होगा, देन वीडियोज भी अच्छे लग रहे होंगे। So thanks for watching my videos, thank you.